अध्याय सोलह, हॉग्सहेड में। गुप्त कलाओं से रक्षा सिखाने का सुझाव देने के बाद हरमाइनी ने हैरी से पूरे दो सप्ताह तक इस बारे में कोई बातचीत नहीं की। अम्ब्रिज ने हैरी को जो सजा दी थी वह आखिर पूरी हो गई। हालाँकि उसे लग रहा था कि उसके हाथ के पिछले हिस्से पर लिखे शब्द पूरी तरह से कभी नहीं मिट पाएँगे। रॉन ने चार बार खूब जमकर क्विडिच प्रैक्टिस की, जिनमें से आखिरी दो प्रैक्टिसों में उस पर कोई नहीं चिल्लाया। वे तीनों रूपांतरण में अपने चूहे को ओझल करने में कामयाब हो गए। हरमाइनी तो दरअसल बिल्लियों को भी ओझल करने लगी थी। इतना सब कुछ हो जाने के बाद उस बात का ज़िक्र सितंबर के अंत में एक शाम फिर छिड़ा, जब तीनों लाइब्रेरी में बैठकर पुस्तक में स्नेप के काढ़े की सामग्री देख रहे थे। हरमाइनी अचानक बोली, हैरी, मैं सोच रही थी कि क्या तुमने गुप्त कलाओं से रक्षा विषय के बारे में सोचा है? हैरी ने बुरा सा मुँह बनाकर कहा, कैसे नहीं सोचूँगा, जब इतनी खूसट बुढ़िया हमें वह विषय पढ़ा रही है तो हम उसे कैसे भूल सकते हैं? मेरा मतलब रॉन और मेरे सुझाव के बारे में है। इस पर रॉन ने उसकी तरफ़ दहशत और गुस्से से देखा। हरमाइनी ने रॉन की तरफ़ देखकर त्योरियाँ चढ़ाई और बोली, ओह, ठीक है, मेरे सुझाव के बारे में कि तुम हमें सिखाओगे। हैरी ने तत्काल जवाब नहीं दिया। वह एशियाई विषहरों को पढ़ने का नाटक करने लगा, क्योंकि वह यह नहीं कहना चाहता था कि उसके मन में क्या था। उसने पिछले पखवाड़े में इस विषय पर काफ़ी सोच विचार किया था। कई बार यह पागलपन भरा विचार लगता था, जैसा उस रात को लगा था जब हरमाइनी ने इसका प्रस्ताव रखा था। बहरहाल बाकी रातों को वह उन मंत्रों के बारे में सोचने लगा जिन्होंने शैतानी प्राणियों और प्राणभक्षियों से हुई मुठभेड़ में उसकी सबसे ज़्यादा मदद की थी। दरअसल अवचेतन रूप से वह एक तरह से सिखाने की योजना बनाने लगा था। वह एशियाई विषहर पुस्तक में दिलचस्पी लेने का नाटक ज़्यादा देर तक नहीं कर सकता था, इसलिए उसने थोड़ी देर बाद धीरे से कहा, हाँ, मैंने मैंने इस बारे में थोड़ा सोचा है। और? हरमाइनी ने उत्सुकता से पूछा। मुझे नहीं पता, हैरी ने समय पाने के लिए कह दिया। उसने रॉन की तरफ़ देखा। रॉन समझ गया कि हैरी इस बार नहीं चिल्लाएगा, इसलिए अब उसने बातचीत में शामिल होने के लिए ज़्यादा उत्सुकता दिखाई। वह बोला, मुझे तो यह सुझाव शुरू से ही अच्छा लगा था। हैरी ने कुर्सी में कसमसाते हुए अपना पहलू बदला। तुमने मेरी वह बात तो सुन ही ली थी कि ज़्यादातर काम किस्मत की बदौलत हुए थे, है ना? हाँ हैरी, हरमाइनी ने धीरे से कहा, लेकिन फिर भी यह नाटक करने से कोई फ़ायदा नहीं है कि तुम गुप्त कलाओं से रक्षा में निपुण नहीं हो, क्योंकि तुम वाकई निपुण हो। पिछले साल तुम ही इकलौते विद्यार्थी थे जो सम्मोहन श्राप से मुकाबला करके उसे पूरी तरह से उबर पाए थे। तुम पितृदेव उत्पन्न कर सकते हो। तुम वे सारे काम कर सकते हो जो बहुत से वयस्क जादूगर भी नहीं कर सकते। विक्टर हमेशा कहता था। रॉन उसकी तरफ़ इतनी तेज़ी से मुड़ा कि ऐसा लगा जैसे उसकी गर्दन चटक गई हो। उसे मलते हुए उसने पूछा, अच्छा, विक्की ने क्या कहा? हाँ हाँ हाँ, हरमाइनी ने बोरियत भरी आवाज़ में कहा। उसने कहा था कि हैरी तो ऐसे काम जानता है जो वह भी नहीं जानता था, जबकि वह डर्मस्ट्रैंग के आखिरी साल में पढ़ता था। रॉन हरमाइनी को शक भरी निगाह से देख रहा था।
कहीं तुम उससे अब भी तो संपर्क में नहीं हो? अगर मैं हूँ भी तो क्या? हरमाइनी ने शांति से कहा, हालाँकि उसका चेहरा थोड़ा गुलाबी हो गया था। पत्र मित्र बनने में क्या हर्ज है? रॉन आरोप लगाते हुए बोला। वह सिर्फ़ तुम्हारा पत्र मित्र ही नहीं बनना चाहता था। हरमाइनी ने विचलित होकर अपना सिर हिलाया। फिर उसने अपनी तरफ़ घूरते रॉन को नजरअंदाज करते हुए हैरी से पूछा अच्छा तो तुम क्या सोचते हो? क्या तुम हमें सिखाओगे? सिर्फ़ तुम्हें और रॉन को, ठीक है? देखो, हरमाइनी दोबारा थोड़ी चिंतित दिखते हुए बोली, देखो हैरी, दोबारा मुँह मत फुलाना, लेकिन मुझे लगता है तुम्हें हर उस विद्यार्थी को सिखाना चाहिए जो सीखना चाहता है। मेरा मतलब है, हम वो वोल्डेमॉर्ट के खिलाफ अपनी रक्षा करने के बारे में बात कर रहे हैं। ओ रॉन, नाम सुनकर मत चौंका करो। हैरी, यह ठीक नहीं लगता कि हम यह मौका दूसरों को ना दें। हैरी ने एक पल के लिए इस बारे में सोचा और फिर बोला, ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम दोनों के सिवाय और कोई मुझसे कुछ सीखना चाहेगा। याद है, लोग मुझे खिसका हुआ समझते हैं। तुम ये देखकर हैरान हो जाओगे कि कितने सारे विद्यार्थी तुम्हारी बात सुनने में दिलचस्पी लेंगे, हरमाइनी ने गंभीरता से कहा। देखो, वह उसकी तरफ़ झुक गई। उससे त्योरियाँ चढ़ाकर घूर रहा रॉन भी सुनने के लिए आगे झुक गया। अक्टूबर में हॉग्समीड के पहले वीकेंड में अगर हम हर दिलचस्पी रखने वाले को गाँव में हमसे मिलने के बारे में कहें तो कैसा रहेगा? वहाँ पर हम इस बारे में बात कर सकते हैं, रॉन ने कहा। हमें स्कूल के बाहर यह काम करने की क्या ज़रूरत है? हरमाइनी अब दोबारा चाइनीज़ चैम्पिंग कैबेज के उस चित्र को बनाने लगी जो वह उतार रही थी। उसने कहा, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि अगर अम्ब्रिज को हमारे इरादे पता चल गए तो वे बहुत खुश होंगी। हैरी हॉग्समीड के वीकेंड यात्रा के बारे में उत्साहित था, लेकिन उसे एक बात की चिंता सता रही थी। सितंबर की शुरुआत में आग में प्रकट होने के बाद से सीरियस बिल्कुल खामोश था। हैरी जानता था कि वह उन लोगों से गुस्सा होगा, क्योंकि उन्होंने उसे हॉग्समीड आने से मना कर दिया था। उसे अब भी कभी कभार यह चिंता होती थी कि सीरियस सारी सावधानी छोड़कर उनसे मिलने आ जाएगा। वे क्या करेंगे अगर एक बड़ा काला कुत्ता हॉग्समीड के सड़क पर छलांगे मारता हुआ उनकी तरफ़ आएगा, शायद ड्रैको मैलफॉय की नाक के नीचे। देखो, इस बात के लिए उसे दोष कैसे दिया जा सकता है कि वह बाहर निकलना चाहता है, रॉन ने कहा, जब हैरी ने उसे और हरमाइनी को अपना डर बताया। मेरा मतलब है, वह दो साल से कानून से भाग रहा था, ठीक है? यह मज़ेदार अनुभव भले ही ना हो, लेकिन कम से कम वह आज़ाद तो था, है ना? जबकि अब वह सारे समय उस घटिया घरेलू जिन्न के साथ एक मकान में बंद है। हरमाइनी ने रॉन की तरफ़ भ्रकुटी चढ़ाई, लेकिन इसके अलावा उसने क्रीचर के इस अपमान को नजरअंदाज कर दिया। हरमाइनी ने हैरी से कहा, दिक्कत यह है कि जब तक वो वोल्डेमॉर्ट, भगवान के लिए रॉन मुँह मत बनाओ, खुलकर सामने नहीं आता, तब तक सीरियस को इसी तरह छिपना पड़ेगा, ठीक है ना? मेरा मतलब है, मूर्ख मंत्रालय को तब तक सीरियस की बेगुनाही का एहसास नहीं होगा, तभी वे यकीन करेंगे कि डम्बलडोर शुरू से ही उसके बारे में सच्चाई बता रहे थे। और जब वे मूर्ख दोबारा असली प्राणभक्षियों को पकड़ लेंगे तो यह स्पष्ट हो जाएगा कि सीरियस प्राणभक्षी नहीं है। मेरा मतलब है, एक बात तो यह है कि उसके हाथ पर निशान नहीं है। मुझे नहीं लगता कि वह इतना मूर्ख होगा कि हॉग्समीड आ जाएगा, रॉन ने हिम्मत बांधते हुए कहा। अगर उसने ऐसा किया तो डम्बलडोर बहुत नाराज़ होंगे। भले ही सीरियस को डम्बलडोर की बात अच्छी नहीं लगती हो, लेकिन फिर भी वह उनकी बात मानता है। इसके बाद भी जब हैरी के चेहरे की चिंता के बादल नहीं हटे तो हरमाइनी बोली, सुनो, रॉन और मैं उन लोगों की टोह ले रहे थे जो हमारे हिसाब से गुप्त कलाओं से रक्षा को सही तरीके से सीखना चाहते थे। दो तीन लोग इसमें दिलचस्पी लेते दिख रहे हैं। हमने उन्हें हॉग्समीड में मिलने को कह दिया है। ठीक है, हैरी ने कहा। उसका दिमाग अब भी सीरियस के बारे में ही सोच रहा था। चिंता मत करो हैरी, हरमाइनी ने धीरे से कहा। तुम्हारे पास सीरियस के अलावा भी बहुत सी समस्याएँ हैं। ज़ाहिर है, हरमाइनी ने सही कहा था। हैरी अपना होमवर्क भी मुश्किल से पूरा कर पा रहा था। हालाँकि अब उसकी स्थिति पहले से बेहतर थी, क्योंकि अब उसे हर शाम अम्ब्रिज के पास बैठकर सजा नहीं काटनी पड़ रही थी। हालाँकि हैरी और रॉन दोनों ही सप्ताह में दो बार क्विडिच प्रैक्टिस करते थे, लेकिन रॉन तो अपने होमवर्क में हैरी से भी पीछे था, क्योंकि उसे प्रीफेक्ट का काम भी करना पड़ता था। बहरहाल दोनों से ज़्यादा विषय होने के बावजूद हरमाइनी ने न सिर्फ़ अपना होमवर्क कर लिया था, बल्कि वह घरेलू जिन्नों के कपड़े बुनने का समय भी निकाल रही थी। हैरी को मानना पड़ा कि अब वह इस काम में बेहतर होती जा रही थी। अब उसकी बनाई टोपी और मोजों में फ़र्क समझ में आने लगा था। हॉग्समीड की यात्रा वाली सुबह धूप भरी लेकिन हवादार थी। नाश्ते के बाद विद्यार्थी फिल्च के सामने लाइन लगाकर खड़े हो गए। फिल्च विद्यार्थियों के नामों की लंबी सूची में उनके नाम देख रहा था। इस सूची में उन विद्यार्थियों के नाम थे जिन्हें गाँव की यात्रा के लिए उनके माता पिता या अभिभावक की अनुमति थी। टीस के साथ हैरी ने याद किया कि अगर सीरियस की मेहरबानी नहीं हुई होती तो वह यह यात्रा कभी नहीं कर पाता। जब हैरी फिल्च के पास पहुँचा तो उसने ज़ोर से सांस खींची, जैसे हैरी के आसपास से किसी चीज़ की गंध खोजने की कोशिश कर रहा हो। फिर उसने सिर हिला दिया, जिससे उसके जबड़े एक बार फिर हिलने लगे और हैरी बाहर चला गया। वह पत्थर की सीढ़ियाँ उतरकर धूप भरे ठंडे दिन में पहुँच गया। अर फिल्च तुम्हें क्यों सूंघ रहा था? रॉन ने पूछा, जब वह हैरी और हरमाइनी चौड़े ड्राइव से होते हुए तेज़ी से गेट की तरफ़ चलने लगे। मुझे लगता है वह गोबर बमों की गंध सूंघ रहा था, हैरी ने थोड़े हँसते हुए कहा। मैं तुम्हें यह बात बताना तो भूल ही गया था। फिर उसने सीरियस को चिट्ठी भेजने वाली कहानी बताई और यह भी कि फिल्च इसके कुछ ही पल बाद धड़धड़ाता हुआ आया था और चिट्ठी मांगने लगा था। उसे यह देखकर हैरानी हुई कि हरमाइनी को यह कहानी बड़ी दिलचस्प लगी। दरअसल हैरी से भी ज़्यादा दिलचस्प लगी।
उसने कहा कि उसे इस बात की गोपनीय जानकारी मिल रही थी कि तुम गोबर बमों का ऑर्डर दे रहे हो, लेकिन उसे यह गोपनीय जानकारी दी किसने? क्या पता, हैरी ने कंधे उचकाते हुए कहा। शायद मैलफॉय ने। उसने सोचा होगा इसमें बड़ा मज़ा आएगा। वे पत्थर के ऊँचे खंभों के बीच से चल दिए, जिनके ऊपर पंख वाले वराह लगे थे। फिर वे गाँव की ओर जाने वाली सड़क पर बाईं तरफ़ मुड़ गए। हवा उनके बालों को उड़ाकर उनकी आँखों के ऊपर ला रही थी। मैलफॉय, हरमाइनी ने संदेह से कहा। अच्छा, हाँ, हो सकता है। वह हॉग्समीड के बाहरी इलाके में चलते समय भी गहरे सोच विचार में डूबी रही। वैसे हम जा कहाँ रहे हैं? हैरी ने पूछा। थ्री ब्रूमस्टिक्स में। ओ नहीं, हरमाइनी ने अपने विचारों से बाहर आते हुए कहा। नहीं, वह जगह हमेशा भरी रहती है और वहाँ काफ़ी शोर होता है। मैंने बाकी विद्यार्थियों से कह दिया है कि वे हमसे दूसरे शराब खाने हॉग्सहेड में मिलें। तुम जानते हो ना, वह मुख्य सड़क पर नहीं है। मुझे लगता है वहाँ का माहौल थोड़ा गड़बड़ है, लेकिन वहाँ आमतौर पर विद्यार्थी नहीं जाते हैं, इसलिए मुझे नहीं लगता कि कोई अनचाहा व्यक्ति हमारी बात सुन पाएगा। वे मुख्य सड़क पर चलते समय जोनको की जोक शॉप के पास से निकले, जहाँ उन्हें फ्रेड, जॉर्ज और ली जॉर्डन को देखकर हैरानी नहीं हुई। फिर वे पोस्ट ऑफ़िस के पास से निकले, जिसमें से उल्लू रह रहकर निकल रहे थे। इसके बाद वे एक सड़क पर मुड़ गए, जिसके आखिर में एक छोटी सराय थी। दरवाजे पर जंग लगी छड़ से लकड़ी का एक पुराना बोर्ड टंगा था। बोर्ड पर एक जंगली सुअर के कटे हुए सिर की तस्वीर थी, जिससे सफ़ेद कपड़े पर चारों तरफ़ खून टपक रहा था। जब वे नज़दीक पहुँचे तो साइन बोर्ड हवा में खड़खड़ाने की आवाज़ करने लगा। वे तीनों दरवाजे से थोड़ा बाहर झिझके। ओह, चलो भी, हरमाइनी ने थोड़ी घबराहट से कहा। हैरी सबसे पहले दरवाजे से अंदर गया। यह शराबखाना थ्री ब्रूमस्टिक्स जैसा नहीं था, जिसके बड़े बार में गर्मजोशी और साफ़ सफ़ाई का एहसास होता था। हॉग्सहेड का बार एक छोटे, मैले और बहुत गंदे कमरे में था, जिसमें बकरियों जैसी बदबू भरी थी। वहाँ की खिड़कियों पर इतनी धूल जम चुकी थी कि कमरे के भीतर बहुत कम रोशनी पहुँच पा रही थी। इस कारण कमरे में लकड़ी की खुरदुरी टेबलों पर मोमबत्तियों के ठूंठों से रोशनी हो रही थी। पहली नज़र में तो ऐसा लगा जैसे फर्श मिट्टी का बना हो, हालाँकि उस पर पैर रखते ही हैरी को एहसास हो गया कि नीचे पत्थर था, जिस पर सदियों की धूल इकट्ठी हो गई थी। हैरी को याद आया कि जब वह फ़र्स्ट ईयर में पढ़ता था तो हैग्रिड ने कहा था, हॉग्सहेड में बहुत से अजीब लोग आते हैं। जब उसने बताया था कि वहाँ उसने एक नकाबपोश अजनबी से ड्रैगन का अंडा जीता था तो हैरी इस बात पर हैरान हुआ था कि हैग्रिड को यह बात अजीब क्यों नहीं लगी कि अजनबी ने पूरे समय अपना चेहरा ढक रखा था। बहरहाल अब उसने देखा कि हॉग्सहेड में चेहरा छिपाकर रखना एक तरह का फ़ैशन था। बार के पास एक आदमी खड़ा था, जिसका पूरा चेहरा गंदी पट्टियों से ढका हुआ था। हालाँकि उसके मुँह पर एक छेद था, जिससे वह धुआँ उगलते द्रव्य के ग्लास पर ग्लास गटकता जा रहा था। दो नकाबपोश एक खिड़की के पास लगी टेबल पर बैठे थे।
अगर वे यॉर्कशायर के स्पष्ट लहजे में बात नहीं कर रहे होते तो हैरी उन्हें दमपिशाच भी समझ सकता था। और अंगीठी के पास अंधेरे कोने में एक जादूगरनी बैठी थी, जिसने अपने शरीर पर एक मोटा काला चोगा डाल रखा था, जिसमें उसके पैर की उंगलियाँ तक ढकी हुई थी। उन्हें सिर्फ़ उसकी नाक की नोक दिखाई दे रही थी, क्योंकि उसके कारण चोगा थोड़ा उभरा हुआ था। हैरी बार तक जाने लगा। उसने मोटे चोगे वाली जादूगरनी की तरफ़ देखते हुए बुदबुदाकर कहा, मैं नहीं जानता हरमाइनी, क्या तुमने सोचा है कि इसके नीचे अम्ब्रिज भी हो सकती है? हरमाइनी ने काले चोगे वाली आकृति पर पैनी निगाह डाली। उसने धीरे से कहा, अम्ब्रिज उस औरत से नाटी है, और वैसे भी हैरी, अगर अम्ब्रिज यहाँ आ भी जाए तो भी वे हमें किसी तरह से रोक नहीं सकती हैं, क्योंकि मैंने एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि तीन बार स्कूल के पूरे नियम पढ़ लिए हैं। हम कोई गैरकानूनी काम नहीं कर रहे हैं। मैंने खास तौर पर प्रोफेसर फ्लिटविक से पूछा था कि क्या विद्यार्थियों को हॉग्सहेड में जाने की इजाज़त है। उन्होंने हाँ तो कर दी, लेकिन साथ ही मुझे सलाह दी कि हम अपने ग्लास खुद लेकर जाएँ। इसके अलावा मैंने स्टडी ग्रुप्स तथा होमवर्क ग्रुप्स के बारे में भी सारे नियम पढ़ लिए हैं और निश्चित रूप से उन्हें बनाने की इजाज़त है। मैं तो बस अपने काम का प्रचार नहीं करना चाहती थी। हैरी ने सूखे गले से कहा, ठीक किया, खास तौर पर जब तुम जो शुरू करने जा रही हो वह होमवर्क ग्रुप जैसा नहीं है, है ना? बारमैन पीछे के एक दरवाजे से निकलकर उनकी तरफ़ आया। वह चिड़चिड़ा दिखने वाला बूढ़ा था, जिसके लंबे बाल और भूरी दाढ़ी थी। वह लंबा और दुबला पतला था। उसे देखकर हैरी को लगा जैसे उसने उसे पहले भी कहीं देखा था। क्या चाहिए? उसने गुर्राते हुए पूछा। हरमाइनी बोली, तीन बटर बियर। बूढ़ा बारमैन काउंटर के नीचे झुका और धूल में लिपटी तीन गंदी बोतलें निकालकर काउंटर पर धम्म से पटक दी। उसने कहा, छह सिकल। मैं देता हूँ, हैरी ने जल्दी से कहा और चांदी के सिक्के निकाल दिए। बारमैन ने निगाह हैरी पर डाली और एक पल के लिए उसके माथे के निशान पर डाली। फिर वह मुड़ा और उसने हैरी के दिए पैसे लकड़ी की एक पुरानी तिजोरी में डाल दिए, जिसका ड्रॉअर पैसे लेने के लिए अपने आप खुल गया था। हैरी, रॉन और हरमाइनी बार से सबसे दूर वाली टेबल पर जाकर बैठ गए और चारों तरफ़ का मुआयना करने लगे। गंदी भूरी पट्टियों वाले आदमी ने काउंटर पर अपनी उंगलियों की गांठें ठोकी और बारमैन ने उसे धुआँ उगलती शराब का एक और ग्लास दे दिया। रॉन बार की तरफ़ उत्साह से देखते हुए बुदबुदाया, तुम जानते हो, हम यहाँ जो चाहें ऑर्डर कर सकते हैं। मैं शर्त लगाता हूँ कि वह आदमी हमें बिना सोचे समझे कुछ भी दे देगा। बड़े दिनों से फायर विस्की पीने की तमन्ना है। हरमाइनी गुर्रा कर बोली, तुम प्रीफेक्ट हो। ओह, रॉन ने कहा, जिसके चेहरे से मुस्कुराहट उड़ चुकी थी। हाँ। हैरी ने अपनी बटर बियर के जंग लगे ढक्कन को खोलकर एक घूंट भरते हुए हरमाइनी से पूछा, तो हमसे मिलने के लिए कौन कौन आने वाला है? बस दो तीन लोग, हरमाइनी ने अपनी घड़ी देखकर दोहराया और चिंता से दरवाजे की तरफ़ देखने लगी।
मैंने उनसे इसी समय के आसपास आने को कहा था। मुझे लगता है उन्हें मालूम होगा कि यह कहाँ है। ओह, देखो, शायद वे लोग आ गए। शराब खाने का दरवाज़ा खुल गया था। धूल भरी धूप ने कमरे को एक पल के लिए दो हिस्सों में बांट दिया और फिर ओझल हो गई, क्योंकि अंदर आने वालों की भीड़ ने धूप को ढक लिया था। पहले तो डीन और लेवेंडर के साथ नेविल आया, फिर उनके पीछे पीछे पार्वती और पद्मा पाटिल तथा हैरी के पेट में खलबली मचने लगी। चो और उसकी आम तौर पर खीखी करने वाली सहेली अंदर आई। इसके बाद लूना लवगुड अकेले अंदर आई, जो इतनी खोई खोई दिख रही थी जैसे सहयोग से वहाँ आ गई हो। इसके बाद केटी बेल, एलिसिया स्पिनेट और एंजेलिना जॉनसन, कॉलिन और Dennis Creevey, Ernie Macmillan, Justin Finch Fletchley और हन्ना एबॉट अंदर आए। फिर लंबी चोटी वाली मेहनत कश हाउस की एक लड़की अंदर आई, जिसका नाम हैरी नहीं जानता था। इसके बाद चीलघात हाउस के तीन लड़के आए, जिनके बारे में हैरी को यकीन था कि उनके नाम एंथनी गोल्डस्टीन, माइकल कॉर्नर और टेरी बूट होंगे। फिर जिनी आई, जिसके पीछे भूरे बालों वाला लंबा और दुबला पतला लड़का था, जिसकी नाक ऊपर की तरफ़ थी। हैरी को हल्का सा याद आया कि वह मेहनत कश हाउस की क्विडिच टीम का खिलाड़ी था। और सबसे आखिर में फ्रेड और जॉर्ज वीज़ली अपने दोस्त ली जॉर्डन के साथ अंदर आए। तीनों के हाथ में बड़े बड़े पेपर बैग थे, जिनमें जोनको की दुकान से खरीदा हुआ सामान भरा था। दो तीन लोग, हैरी ने भर्राए गले से हरमाइनी से कहा। दो तीन लोग? देखो, यह सुझाव काफ़ी लोकप्रिय हो गया, हरमाइनी ने खुशी से कहा। रॉन, कुछ और कुर्सियाँ खींच लो। बारमैन एक ग्लास को बहुत गंदे कपड़े से पोंछ रहा था। कपड़े को देखकर ऐसा लगता था जैसे उसे कभी नहीं धोया गया था। वह ग्लास पोंछते पोंछते रुक गया और स्तब्ध दिखने लगा। शायद उसने अपने शराब खाने में इतनी भीड़ पहले कभी नहीं देखी थी। हाय, फ्रेड सबसे पहले काउंटर पर पहुँचा और उसने अपने साथियों को जल्दी से गिना। क्या हमें पच्चीस बटर बियर मिल सकती हैं? बारमैन ने एक पल के लिए उसकी तरफ़ गुस्से से घूरा, फिर उसने चिढ़कर अपने गंदे कपड़े को नीचे फेंक दिया, जैसे फ्रेड ने उसके बहुत महत्वपूर्ण काम में बाधा डाल दी हो। इसके बाद वह काउंटर के नीचे से धूल में लिपटी बटर बियर उठाकर देने लगा। चीयर्स, फ्रेड ने विद्यार्थियों की तरफ़ बटर बियर बढ़ाते हुए कहा। सभी लोग चंदा करो, मेरे पास इन सब के लिए पैसे नहीं हैं। हैरी सुन्न होकर देखता रहा। सभी विद्यार्थियों ने फ्रेड से बियर ले ली और सिक्के खोजने के लिए अपने दुशालों की जेब टटोलने लगे। हैरी को यह समझ में नहीं आ रहा था कि इतने सारे विद्यार्थी यहाँ किस लिए आए थे। फिर उसके मन में यह भयंकर विचार आया कि वे शायद उससे भाषण देने की उम्मीद कर रहे होंगे। ये ख्याल आते ही वह हरमाइनी की तरफ़ मुड़ा। तुमने लोगों को क्या बताया है? उसने धीमी आवाज़ में कहा। वे किस चीज़ की उम्मीद कर रहे हैं? मैंने तुम्हें बताया तो था, वे तो बस तुम्हारी बात सुनना चाहते हैं, हरमाइनी ने शांति से कहा। लेकिन हैरी इतने गुस्से से उसकी तरफ़ देखता रहा कि उसने जल्दी से आगे जोड़ दिया।
तुम्हें अभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, पहले मैं उनसे बात करूँगी। नेविल ने उसके सामने वाली सीट पर बैठकर मुस्कुराते हुए कहा, हाय हैरी। हैरी ने मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन कुछ बोला नहीं। उसका मुँह अब बहुत ज़्यादा सूख चुका था, जो अभी अभी उसकी तरफ़ देखकर मुस्कुराई थी और रॉन की दाईं तरफ़ बैठ गई थी। लाल सुनहरे घुंघराले बालों वाली उसकी सहेली जरा भी नहीं मुस्कुराई थी। इसके बजाय उसने हैरी को बहुत अविश्वास से देखा, जिससे साफ़ ज़ाहिर हो गया कि अगर उसका वश चलता तो वह यहाँ कभी नहीं आती। दो दो तीन तीन करके सभी आने वाले हैरी, रॉन और हरमाइनी के चारों तरफ़ बैठ गए। उनमें से कुछ थोड़े रोमांचित थे, बाकी उत्सुक थे। लूना लवगुड खोई खोई सी हवा में ताक रही थी। जब सभी कुर्सी पर बैठ गए तो बातचीत थम गई। अब सभी की निगाहें हैरी पर जमी हुई थी। अर, हरमाइनी ने कहा, घबराहट के कारण उसकी आवाज़ सामान्य से ज़्यादा ऊँची हो गई थी। अच्छा तो हेलो। सबने अब हैरी के बजाय हरमाइनी पर अपना ध्यान केंद्रित कर लिया। हालाँकि बीच बीच में वे पलट कर हैरी की तरफ़ देखते रहे। अच्छा तो हाँ आप सब जानते हैं कि आप यहाँ क्यों आए हैं। बात यह है कि हैरी के मन में एक विचार आया था। मेरा मतलब है, हैरी ने उसे गुस्से से घूरा। मेरे मन में एक विचार आया था कि यह अच्छा रहेगा कि जो लोग गुप्त कलाओं से रक्षा का अध्ययन करना चाहते हैं, मेरा मतलब है कि सचमुच पढ़ना चाहते हैं, उस तरह का मज़ाक नहीं जो अमरीश हमारे साथ कर रही है। हरमाइनी की आवाज़ अचानक ज़्यादा दमदार और विश्वासपूर्ण हो गई, क्योंकि कोई भी उसे गुप्त कलाओं से रक्षा की पढ़ाई नहीं कह सकता। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, एंथनी गोल्डस्टीन ने कहा, जिससे हरमाइनी का उत्साह बढ़ गया। तो मुझे लगा अच्छा यही रहेगा कि हम मामले को अपने हाथ में ले लें। हरमाइनी ने ठहर कर हैरी की तरफ़ कनखियों से देखा और आगे बोलने लगी, और मेरा मतलब यह है कि हम सही तरीके से खुद की रक्षा करना सीखें, सिर्फ़ सिद्धांत ही नहीं, बल्कि मंत्रों का प्रयोग करके भी देखें। मैं शर्त लगा सकता हूँ कि तुम गुप्त कलाओं से रक्षा के ओ डब्ल्यू एल में पास होना चाहती हो, है ना? माइकल कॉर्नर ने कहा, जो उसे गौर से देख रहा था। ज़ाहिर है, हरमाइनी ने तत्काल कहा, लेकिन उससे भी ज़्यादा मैं आत्मरक्षा का सही प्रशिक्षण इसलिए लेना चाहती हूँ क्योंकि क्योंकि उसने एक गहरी सांस ली और आगे कहा, क्योंकि लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट लौट आया है। प्रतिक्रिया तत्काल हुई और उम्मीद के मुताबिक हुई। चो की सहेली चीख उठी और उसने खुद पर बटर बियर झलका दी। टेरी बूट अचानक चिहुक गई। पद्मा पाटिल को कपकपी छूट गई और नेविल ने एक अजीब सी आवाज़ निकाली, जिसे उसने बाद में खांसी में बदलने की सफलता पा ली। बहरहाल वे सभी लगातार यहाँ तक कि उत्सुकता से हैरी की तरफ़ देखने लगे। तो योजना यह है, हरमाइनी ने कहा, अगर तुम सब इसमें हमारे साथ शामिल होना चाहते हो तो हमें यह फैसला करना होगा कि हम इस काम को कैसे। मेहनत कश के सुनहरे बालों वाले खिलाड़ी ने थोड़े आक्रामक अंदाज में पूछा, इस बात का क्या सबूत है कि तुम जानते हो कौन लौट आया है? देखो, डम्बलडोर को इस बात पर यकीन है, हरमाइनी ने जवाब देना शुरू किया। सुनहरे बालों वाले लड़के ने हैरी की तरफ़ से हिलाते हुए कहा, तुम्हारा मतलब है डम्बलडोर को इसकी बात पर यकीन है?
तुम कौन हो? रॉन ने थोड़ी बदतमीजी से पूछा। जकारिया स्मिथ, लड़के ने कहा, और मुझे लगता है कि हमें यह जानने का हक है कि वह ऐसा क्यों कहता है कि तुम जानते हो कौन लौट आया है। देखो, हरमाइनी ने तेज़ी से बीच में कहा, मीटिंग दरअसल यह बताने के लिए नहीं बुलाई गई है। ठीक है हरमाइनी, हैरी बोला। उसे अभी अभी समझ में आया था कि इतने सारे लोग वहाँ पर क्यों आए थे। उसने सोचा कि हरमाइनी को इसका अंदाज़ा होना चाहिए था। इनमें से कुछ लोग, शायद ज़्यादातर लोग, इस उम्मीद से आए होंगे ताकि वे हैरी की कहानी उसके मुँह से सुन ले। मैं ये क्यों कहता हूँ कि तुम जानते हो कौन लौट आया है? उसने जकारिया स्मिथ के चेहरे की तरफ़ देखते हुए दोहराया। मैंने उसे देखा था। पिछले साल डम्बलडोर ने पूरे स्कूल को सारी बात बताई थी। अगर तुम्हें उनकी बात पर यकीन नहीं है तो तुम्हें मेरी बात पर भी यकीन नहीं होगा। इसलिए मैं किसी को यकीन दिलाने के लिए अपनी दोपहर बर्बाद नहीं करना चाहता। हैरी के बोलते समय सभी विद्यार्थियों ने अपनी सांस रोक ली थी। हैरी को यह एहसास हुआ कि बारमैन भी उसकी बात सुन रहा था। वह उसी ग्लास को गंदे कपड़े से लगातार पोंछे जा रहा था और उसे पहले से ज़्यादा गंदा कर रहा था। जकारिया ने इस बात को हवा में उड़ाते हुए कहा, डम्बलडोर ने हमें पिछले साल इतना ही बताया था कि तुम जानते हो कौन ने सेड्रिक डिगोरी को मार डाला था और तुम डिगोरी की लाश को हॉगवर्ट्स लेकर आए थे। उन्होंने हमें पूरी बात क्यों नहीं बताई? उन्होंने हमें यह नहीं बताया कि डिगोरी की हत्या कैसे हुई। मुझे लगता है हम सभी यह जानना चाहेंगे, हैरी ने कहा। अगर तुम यह सुनने के लिए आए हो कि वोल्डेमॉर्ट जब किसी की हत्या करता है तो कैसा महसूस होता है तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। उसका गुस्सा इन दिनों सतह के बहुत करीब रहता था। अब उसका गुस्सा दोबारा बढ़ने लगा था। वह संकल्प कर चुका था कि वह चो की तरफ़ नहीं देखेगा, इसलिए उसने अपनी निगाह जकारिया स्मिथ के आक्रामक चेहरे पर जमाए रखी। मैं सेड्रिक डिगोरी के बारे में बात नहीं करना चाहता, ठीक है? इसलिए अगर तुम यही जानने के लिए यहाँ आए हो तो तुम जा सकते हो। उसने हरमाइनी की तरफ़ गुस्से से देखा। उसे महसूस हुआ कि यह सब उसी की गलती थी। उसने हैरी को एक तरह की प्रदर्शनी में रख दिया था और ज़ाहिर है वे सब उसकी अजीब कहानी सुनने आए थे, लेकिन उनमें से कोई अपनी कुर्सी से नहीं उठा, जकारिया स्मिथ भी नहीं, हालाँकि वह हैरी की तरफ़ घूर कर देखता रहा। तो हरमाइनी ने कहा, उसकी आवाज़ अब दोबारा बहुत ऊँची हो गई थी। तो जैसा मैं कह रही थी, अगर तुम लोग रक्षा करना सीखना चाहते हो तो हमें यह योजना बनानी होगी कि हम यह काम कैसे करेंगे, हम कितनी बार मिलेंगे और कहाँ मिलेंगे। पीठ पर लटकती लंबी चोटी वाली लड़की ने हैरी की तरफ़ देखते हुए कहा, क्या यह सच है कि तुम पितृदेव उत्पन्न कर सकते हो? इस बात पर समूह में दिलचस्पी की बुदबुदाहट होने लगी। हैरी ने थोड़े रक्षात्मक तरीके से कहा, हाँ, पूरे शरीर वाला। इस वाक्यांश से हैरी को कुछ याद आया। उसने पूछा, और तुम मैडम बोन्स को तो नहीं जानती हो? लड़की मुस्कुराई। वे मेरी आंटी हैं, उसने कहा। मेरा नाम सूजन बोन्स है। उन्होंने मुझे तुम्हारी सुनवाई के बारे में बताया था। तो क्या ये सच है कि तुम मृग का पितृदेव उत्पन्न कर लेते हो? हाँ, हैरी ने जवाब दिया।
वाह, हैरी, ली ने काफ़ी प्रभावित दिखते हुए कहा, मुझे तो यह पता ही नहीं था। फ्रेड ने हैरी की तरफ़ मुस्कुराते हुए कहा, मम्मी ने रॉन को हिदायत दी थी कि वह इस बात का ज़्यादा प्रचार ना करे। उनका कहना था कि तुम्हें वैसे ही पर्याप्त से ज़्यादा ध्यान मिल जाता है। उन्होंने गलत नहीं कहा था, हैरी बुदबुदाया, जिस पर दो तीन विद्यार्थी हंस पड़े। अकेली बैठी काले चोगे वाली जादूगरनी अपनी कुर्सी पर थोड़ी सी हिली। और क्या तुमने डम्बलडोर के ऑफ़िस में रखी तलवार से काल दृष्टि नाम के भयानक सांप को मारा था? टेरी बूट ने पूछा। जब मैं पिछले साल वहाँ गया था तो दीवार पर लगी एक तस्वीर ने मुझे यह बात बताई थी, हैरी ने कहा। हाँ, मैंने ऐसा किया था। जस्टिन फिंच फ्लेचली सीटी बजाने लगा। क्रीवी बंधुओं ने एक दूसरे की तरफ़ हैरानी से देखा। लेवेंडर ब्राउन ने धीरे से कहा, वाह! हैरी को अब अपने कॉलर के पास थोड़ी गर्मी महसूस होने लगी थी। उसने संकल्प कर लिया था कि वह चाहे जहाँ देखे, चो की तरफ़ नहीं देखेगा। नेविल ने पूरे समूह से कहा, और हमारे फ़र्स्ट ईयर में उसने फारस पत्थर को बचाया था। हरमाइनी फुसफुसा कर बोली, फारस नहीं, पारस। हाँ वही, उसने इसके लिए तुम जानते हो कौन से मुकाबला किया था। नेविल ने अपनी बात पूरी की। हन्ना एबॉट की आँखें गैलियन की तरह गोल मटोल हो गई। यही नहीं, चो ने कहा। हैरी की आँखें तेज़ी से उसकी तरफ़ घूम गई। वह उसकी तरफ़ देखकर मुस्कुरा रही थी, जिससे उसका पेट एक बार फिर गुलाटियाँ खाने लगा। उसने पिछले साल त्रिकोणीय टूर्नामेंट में बहुत सारे खतरनाक काम किए थे। ड्रैगन, जल मानुषों और भयंकर जानवरों को पार किया था। टेबल पर बैठे सभी विद्यार्थी प्रभावित होकर बुदबुदाने लगे। हैरी के मन में उथल पुथल मची हुई थी। वह अपने चेहरे को सपाट रखने की कोशिश कर रहा था ताकि वह ज़्यादा खुश नज़र न आए। चो ने उसकी तारीफ़ की थी। इस बात से उसके लिए यह कहना मुश्किल हो गया जिसे कहने का वह संकल्प कर चुका था। देखो, उसने कहा, और सभी लोग तत्काल खामोश हो गए। मैं मैं झूठी विनम्रता का नाटक नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन मुझे इन सारे मामलों में काफ़ी मदद मिली थी। ड्रैगन के साथ तो नहीं मिली, माइकल कॉर्नर ने तत्काल कहा। वह तो बहुत ही शानदार उड़ान थी। हाँ, हैरी ने कहा, और उसे महसूस हुआ कि इस बात से सहमत ना होना बेमानी थी। सूजन बोन्स बोली, और गर्मियों में दमपिशाचों से बचने में किसी ने भी तुम्हारी मदद नहीं की थी? नहीं, हैरी बोला। ठीक है, मैं जानता हूँ कि मैंने इनमें से कुछ काम बिना किसी मदद के किए थे, लेकिन मैं जो कहने की कोशिश कर रहा हूँ वह यह है, जकारिया स्मिथ ने कहा। क्या तुम हमें इनमें से कोई चीज़ दिखाने से बचने की कोशिश कर रहे हो? हैरी के कुछ बोलने से पहले ही रॉन ज़ोर से बोल पड़ा, मैं एक सलाह दूँ, तुम अपना मुँह बंद क्यों नहीं रखते हो? रॉन अब जकारिया स्मिथ को इस तरह देख रहा था जैसे वह उसे पीटने से बेहतर काम की कल्पना नहीं कर सकता था। जकारिया का चेहरा लाल हो गया। उसने कहा, हम सब यहाँ उससे सीखने के लिए आए हैं और अब वह हमसे कह रहा है कि वह दरअसल इनमें से कोई काम नहीं कर सकता है। फ्रेड ने गुर्रा कर कहा, उसने यह नहीं कहा था। जॉर्ज ने कहा, क्या तुम चाहते हो कि हम तुम्हारे कान साफ़ कर दें? यह कहते समय उसने जोनको के पेपर बैग से एक लंबा और खतरनाक सा दिखने वाला धातु का यंत्र निकाला। फ्रेड ने जोड़ा, या शरीर का कोई और हिस्सा। दरअसल हमें इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि हम इसे कहाँ डालते हैं। हरमाइनी ने जल्दी से कहा, अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। मुद्दे की बात यह है, क्या हम सभी इस बात पर सहमत हैं कि हम हैरी से सीखना चाहते हैं? आम सहमति की बुदबुदाहट होने लगी। जकारिया ने अपने हाथ बाँध लिए, लेकिन कुछ बोला नहीं। शायद ऐसा इस कारण हुआ क्योंकि उसका पूरा ध्यान उस यंत्र पर टिका हुआ था जो फ्रेड के हाथ में था। ठीक है, हरमाइनी ने कहा। वह राहत महसूस कर रही थी कि आखिर किसी बात पर तो सहमति हुई। अच्छा, तो अगला सवाल यह है कि हम यह काम कितनी बार करेंगे? मुझे लगता है कि सप्ताह में कम से कम एक बार तो मिलना ही चाहिए। जरा ठहरो, एंजेलिना ने कहा। हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि यह हमारी क्विडिच प्रैक्टिस वाले दिन ना हो। ना ही हमारी, चो ने कहा। ना ही हमारी, जकारिया स्मिथ बोला। हरमाइनी ने थोड़ी अधीरता से कहा, हम ऐसी रात चुनेंगे जिसमें किसी को दिक्कत नहीं होगी, लेकिन तुम लोग जानते हो यह बहुत महत्वपूर्ण काम है। हम वो वोल्डेमॉर्ट के प्राणभक्षियों से अपनी रक्षा करना सीख रहे हैं। बहुत अच्छी बात कही, अर्नी मैकमिलन ने तेजी से कहा, जिसके बोलने की हैरी काफी पहले से उम्मीद कर रहा था। व्यक्तिगत रूप से मैं सोचता हूँ कि यह सचमुच महत्वपूर्ण है। शायद इस साल यह हमारा सबसे महत्वपूर्ण काम होगा। हालाँकि हमारे ओ डब्ल्यू एल भी आ रहे हैं। उसने चारों तरफ जोश से देखा, जैसे इस बात का इंतजार कर रहा हो कि विद्यार्थी चिल्लाकर कहेंगे, ऐसी बात नहीं है। जब कोई कुछ नहीं बोला तो उसने आगे कहा, व्यक्तिगत तौर पे मैं यह नहीं समझ पाता हूँ कि मंत्रालय ने इस महत्वपूर्ण दौर में हम पर इतनी बेकार टीचर क्यों थोपी है। जाहिर है वे तुम जानते हो कौन की वापसी को नकारना चाहते हैं, लेकिन हमें ऐसी टीचर देना जो रक्षात्मक मंत्रों का प्रयोग करने से हमें जानबूझकर रोक रही है, हरमाइनी ने कहा। हमें लगता है कि अम्ब्रिज हमें गुप्त कलाओं से रक्षा का प्रशिक्षण इसलिए नहीं देना चाहती क्योंकि उसके मन में यह पागलपन भरा विचार है कि डम्बलडोर स्कूल के विद्यार्थियों का इस्तेमाल अपने सैनिकों की तरह कर सकते हैं। वे सोचती हैं कि वे हमें मंत्रालय के खिलाफ तैयार कर सकते हैं। यह खबर सुनकर लगभग सभी विद्यार्थी स्तब्ध रह गए। सिर्फ लूना लवगुड सामान्य बनी रही। उसने कहा, हाँ, यह बात समझदारी भरी लगती है। आखिर कॉर्नेलियस फज के पास अपनी निजी सेना है। क्या? हैरी इस अप्रत्याशित जानकारी से भौचक्का रह गया। लूना ने संजीदगी से कहा, हाँ, उनके पास हेलियोपैथ्स की सेना है। हरमाइनी ने बात काटते हुए कहा, नहीं, उनके पास नहीं है। हाँ, है, लूना बोली। नेविल ने चकराते हुए पूछा, हेलियोपैथ क्या होते हैं? वे अग्निजीव होते हैं, लूना ने कहा तथा उसकी बाहर निकलती हुई आंखें और चौड़ी हो गईं, जिससे वह पहले से ज्यादा पागल दिखने लगी। लपट उगलते उगलते ऊंचे प्राणी जो जमीन पर दौड़ते हुए चलते हैं और अपने सामने आने वाली हर चीज को जला देते हैं। हरमाइनी चिढ़कर बोली, नेविल, वे होते ही नहीं हैं।
वे होते हैं, लूना ने गुस्से में कहा। हरमाइनी तेज़ी से बोली, लेकिन इस बात का क्या सबूत है? बहुत से प्रत्यक्षदर्शियों के बयान हैं। तुम बहुत संकीर्ण विचारधारा की हो, इसलिए तुम्हें हर सबूत अपनी नाक के नीचे चाहिए। उहु उहु। जिनी ने प्रोफेसर अम्ब्रिज की इतनी बढ़िया नकल की कि कई विद्यार्थी दहशत से आसपास देखने लगे और फिर हंस पड़े। हम यह फैसला कर रहे थे कि आत्मरक्षा करना सीखने के लिए कितनी बार मिलेंगे। हाँ, हरमाइनी ने तत्काल कहा। जिनी, तुमने ठीक कहा, हम यही कर रहे थे। ली जॉर्डन बोला, सप्ताह में एक बार ठीक रहेगा, जब तक कि एंजेलिना ने बोलना शुरू किया। हाँ हाँ, हम क्विडिच के बारे में जानते हैं, हरमाइनी ने तनाव भरी आवाज़ में कहा, लेकिन दूसरा फैसला ये करना है कि हम कहाँ मिलेंगे। यह ज़्यादा मुश्किल था। सभी विद्यार्थी खामोश हो गए। केटी बेल ने कुछ पल बाद सुझाव दिया, लाइब्रेरी? मुझे नहीं लगता कि मैडम पिंस हमें लाइब्रेरी में मंत्रों का प्रयोग करने देंगी। शायद किसी खाली क्लासरूम में, डीन ने सुझाव दिया। हाँ, रॉन ने कहा, मैकगोनागल हमें अपने क्लासरूम का इस्तेमाल करने की इजाज़त दे सकती हैं। जब हैरी त्रिकोणीय टूर्नामेंट की तैयारी कर रहा था, तब भी तो उन्होंने इसकी इजाज़त दी थी। लेकिन हैरी को पूरा भरोसा नहीं था कि इस बार मैकगोनागल इतनी मेहरबान होंगी। हालाँकि हरमाइनी ने स्टडी और होमवर्क ग्रुप को इजाज़त देने की बात कही थी, लेकिन हैरी को यह स्पष्ट एहसास था कि इस समूह को वे काफ़ी विद्रोही मानेंगी। ठीक है, हम कोई ना कोई जगह खोज लेंगे, हरमाइनी ने कहा। पहली मीटिंग का समय और तारीख तय करने के बाद हम सबको खबर कर देंगे। उसने अपने बैग में हाथ डालकर चरम पत्र और कलम निकाली, फिर वह झिझकी, जैसे खुद को कुछ बोलने के लिए तैयार कर रही हो। मुझे मुझे लगता है कि यहाँ पर मौजूद हर विद्यार्थी को अपना नाम इस चरम पत्र पर लिख देना चाहिए, ताकि हमें यह पता रहे कि इस मीटिंग में कौन कौन शामिल हुआ था। लेकिन मुझे यह भी लगता है, उसने एक गहरी सांस खींची, कि हम सभी को यह बात किसी को नहीं बताना चाहिए। यहाँ साइन करने का मतलब होगा कि हम अम्ब्रिज या किसी और को यह बात नहीं बताने का वादा कर रहे हैं। फ्रेड ने तत्काल चरम पत्र लिया और खुशी से अपने साइन कर दिए, लेकिन हैरी का ध्यान इस तरफ़ चला गया कि कई विद्यार्थी सूची में अपना नाम लिखने की संभावना से खुश नज़र नहीं आ रहे थे। और जकारिया ने धीरे से कहा और उस चरम पत्र को नहीं लिया जो जॉर्ज उसे देने की कोशिश कर रहा था। देखो, मुझे लगता है कि अर्नी मुझे बता देगा कि मीटिंग कब है, लेकिन अर्नी खुद साइन करने में झिझक रहा था। हरमाइनी ने भौहें उठाकर उसकी तरफ़ देखा। मैं, देखो हम प्रीफेक्ट हैं, अर्नी तेज़ी से बोला। अगर यह सूची किसी को मिल गई, मेरा मतलब यह है, तुमने खुद कहा था अगर अम्ब्रिज को पता चल गया, हैरी ने उसे याद दिलाया। तुमने अभी अभी कहा था कि इससे महत्वपूर्ण काम कोई दूसरा नहीं है। मैं, हाँ, अर्नी ने कहा। हाँ, मैं यह बात मानता हूँ, मैं तो बस, हरमाइनी ने चिढ़कर कहा। अर्नी, तुम्हें यह तो नहीं लगता कि मैं इसे यूँ ही कहीं पर छोड़ दूँगी?
नहीं, नहीं, ज़ाहिर है नहीं, अर्नी ने कहा, जो अब थोड़ा कम चिंतित लग रहा था। मैं, हाँ, ज़ाहिर है, मैं साइन कर देता हूँ। अर्नी के बाद किसी ने भी आपत्ति नहीं की। हालाँकि हैरी ने देखा कि चो की सहेली ने अपना नाम लिखने से पहले चो को थोड़ा चिढ़ कर देखा। जब आखिरी विद्यार्थी जकारिया ने साइन कर दिए तो हरमाइनी ने चरम पत्र वापस लेकर सावधानी से अपने बैग में रख लिया। अब सबके चेहरे पर एक अजीब सा भाव था। ऐसा लग रहा था जैसे उन्होंने किसी तरह के अनुबंध पर साइन कर दिए थे। अच्छा, तो अब काफी समय हो गया, फ्रेड ने उठते हुए तेजी से कहा। जॉर्ज, ली और मुझे कुछ गोपनीय सामान खरीदना है। तुम लोगों से बाद में मिलते हैं। दो दो तीन तीन करके बाकी के लोग भी चले गए। चो ने बाहर निकलने से पहले अपने बैग की चेन लगाने में बहुत देर लगाई। उसके बालों का लंबा काला पर्दा उसके चेहरे को छिपाने के लिए आगे आ गया था, लेकिन उसकी सहेली हाथ बांधे उसके पास खड़ी होकर अपनी जीभ चाटती रही थी, इसलिए चो के पास उसके साथ जाने के अलावा कोई चारा नहीं था। जब उसकी सहेली उसे दरवाजे से निकाल कर ले जाने लगी तो चो ने पलट कर देखा और हैरी की तरफ हाथ हिलाया। अच्छा, मुझे लगता है सब कुछ ठीक ठाक हो गया, हरमाइनी ने खुशी से कहा, जब वह हैरी और रॉन कुछ पल बाद हॉग्सहेड से बाहर निकलकर धूप में आ गए। हैरी और रॉन के हाथ में बटर बियर की बोतल थी। जकारिया तो बहुत ही घटिया है, रॉन ने कहा, जो अब भी दूर जाते जकारिया स्मिथ को गुस्से से देख रहा था। मुझे भी वह ज्यादा पसंद नहीं है, हरमाइनी ने स्वीकार किया, लेकिन जब मैं मेहनतकश की टेबल पर अर्नी और हैन्ना से बातें कर रही थी तो उसने मेरी बातें सुन ली। वह आने में दिलचस्पी दिखा रहा था। मैं क्या कर सकती थी? वैसे जितने ज्यादा लोग हों उतना ही अच्छा है। मेरा मतलब है, अगर माइकल कॉर्नर जिनी के साथ डेटिंग नहीं कर रहा होता तो वह और उसके दोस्त नहीं आए होते। अपनी बोतल की आखिरी बूंदें गटक रहे रॉन का गला बंद हो गया और बटर बियर झलक कर उसके कपड़ों पर फैल गई। वह क्या कर रहा है? रॉन ने गुस्से में कहा। अब उसके कान कच्चे गोश्त की तरह लाल हो चुके थे। जिनी उसके साथ डेटिंग कर रही है, मेरी बहन उसके साथ घूम रही है। तुम्हारा क्या मतलब है, माइकल कॉर्नर? देखो, मुझे लगता है इसलिए वह और उसके दोस्त आए थे। जाहिर है आत्मरक्षा में उनकी दिलचस्पी है, लेकिन अगर जिनी ने माइकल को इस बारे में नहीं बताया होता। ये कब हुआ? उसने यह कब किया? वे यूल बॉल में मिले थे और पिछले साल के आखिर में डेटिंग करने लगे थे, हरमाइनी ने शांति से कहा। वे हाई स्ट्रीट पर मुड़ गए और हरमाइनी स्क्रिवन शेफ्ट की क्विल शॉप के बाहर ठहर गई, जहां खिड़की में तीतर के पंखों की कलम की सुंदर प्रदर्शनी लगी थी। हूँ, मैं एक नई कलम खरीद लेती हूँ। वह दुकान में चली गई। हैरी और रॉन उसके पीछे पीछे चल दिए। रॉन ने गुस्से में पूछा, माइकल कॉर्नर कौन सा था? सावला वाला, हरमाइनी ने कहा। रॉन ने तत्काल कहा, मुझे वह पसंद नहीं है। बड़ी हैरानी की बात है, हरमाइनी ने धीरे से कहा। रॉन ने हरमाइनी के पीछे पीछे तांबे के डब्बे में रखी कलमों की कतार के पास से गुजरते हुए कहा, लेकिन मुझे तो लगता था कि जिनी हैरी की दीवानी है। हरमाइनी ने उसकी तरफ थोड़ी करुणा से देखा और फिर अपना सिर हिलाया।
जिनी हैरी की दीवानी थी, लेकिन उसने महीनों पहले हार मान ली। ज़ाहिर है इसका मतलब यह नहीं है कि वह तुम्हें पसंद नहीं करती, उसने दयालुता से हैरी से कहा, जब वह एक लंबी काली सुनहरी कलम को उलट पलट कर देख रही थी। हैरी का दिमाग अब भी विदाई के समय चो के हाथ लहराने के बारे में सोच रहा था, इसलिए उसे यह विषय रॉन जितना दिलचस्प नहीं लगा। रॉन तो गुस्से से काँप रहा था, लेकिन इससे हैरी को यह बात समझ में आ गई जिसकी तरफ़ उसने अभी तक ध्यान नहीं दिया था। इसलिए अब वह मेरे सामने बात करती है, उसने हरमाइनी से कहा। वह मेरे सामने बात नहीं कर पाती थी, है ना? बिल्कुल, हरमाइनी ने कहा। हाँ, मुझे लगता है कि मैं यह वाली ले लूँ। उसने काउंटर पर जाकर पंद्रह सिकल और दो नट दे दिए। रॉन अब भी उसके पीछे लगा हुआ था। रॉन, हरमाइनी ने गंभीरता से कहा, जब वह मुड़कर उसके पैरों पर चढ़ गई। इसलिए जिनी ने तुम्हें नहीं बताया कि वह माइकल के साथ डेटिंग कर रही है। वह जानती थी कि तुम्हें बुरा लगेगा। अब भगवान के लिए इस बारे में चिंता मत करो। तुम्हारा क्या मतलब है? बुरा कौन मान रहा है? मैं किसी चीज़ के बारे में चिंता नहीं कर रहा हूँ। रॉन सड़क पर चलते समय पूरे रास्ते यही बुदबुदाता रहा। हरमाइनी ने हैरी की तरफ़ आँखें चढ़ा ली और फिर दबी आवाज़ में बोली, जबकि रॉन अब भी माइकल कॉर्नर के बारे में बुरी बुरी बातें बुदबुदा रहा था। माइकल और जिनी तो ठीक हैं, चो और तुम्हारा क्या है? तुम्हारा क्या मतलब है? हैरी ने जल्दी से पूछा। ऐसा लग रहा था जैसे उसके भीतर उबलता हुआ पानी उफान मार रहा हो। उसे अपने भीतर गर्मी का एहसास हो रहा था, जिससे उसका चेहरा ठंड में भी जलने लगा था। क्या उसकी भावनाएँ इतनी स्पष्ट थी? हरमाइनी ने थोड़े मुस्कुराते हुए कहा, देखो, उसकी आँखें तो तुम्हारे चेहरे से हट ही नहीं रही थी, है ना? हैरी को पहले कभी यह एहसास नहीं हुआ कि हॉग्समीड गाँव कितना सुंदर था।